प्रिय मित्रों, आज का ये वीडियो आ, कुछ सामाजिक गतिविधियों के ऊपर। अभी पुलवामा में एक आतंकवादी घटना हुई और उस आतंकवादी घटना के बाद पूरा देश एकजुट होकर के सैनिकों के सम्मान में खड़ा हो गया। पर प्रश्न सीधा सा है कि हमें पुलवामा जैसे किसी आतंकवादी घटना के बाद ही देश प्रेम के लिए जागना पड़ता है। हमारी देशभक्ति 26 जनवरी 15 अगस्त के बाद खत्म हो जाती है। दो दिन के लिए तब आती है, उसके अलावा भारत में कभी कोई ऐसी परेशानी होती है तो हम अपने देश के दुश्मनों के लिए लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। हम अपनी देशभक्ति पर क्या कहना चाहते हैं? एक टेररिस्ट अटैक आता है, आतंकवादी घटना होती है, पूरा देश एकजुट हो जाता है, सरकार से भी आप पीछे पड़ जाते हैं, सैनिकों के लिए आप आगे चल जाते हैं, बड़े बड़े संस्थान जो शहीद हुए हैं उनके लिए मदद करने आगे आते हैं, सब लोग उनके जगह पर जाते हैं। ये अच्छी बात है, इसमें कोई बुराई नहीं है तो बल्कि बहुत अच्छी बात है। और इस बार बहुत खुशी हुई देख करके सांसद विधायक भी अपने अपने क्षेत्र में अलग अलग जगहों पे शहीदों के साथ खड़े नजर आए। ये उनका धर्म भी है। इसी प्रकार पर हम कितने देशभक्त हैं, हमने क्या किया, हम जरा इसको अपने से आंकें। और हमारी देशभक्ति सिर्फ इसी समय क्यों जागती है? आइए मैं कुछ बातों से आपकी बात करूंगा। हमने सरकार पर दबाव डाला, सरकार कुछ करती क्यों नहीं है? ठीक है, सरकार ने अपने स्तर पर पाकिस्तान से आने वाले आयात शुल्क बढ़ा दिया, वहां के बहुत नुकसान हो गया वहां के छुआरों की मार्केट को, और जो भी वहां से इंपोर्ट होता था, पानी बंद कर दिया वहां देने के लिए। ये सरकार के अपने डिप्लोमेटिक स्टैंड्स हैं। युद्ध के अतिरिक्त जो कुछ सरकार कर सकती थी वो कर रहे, और अंतरराष्ट्रीय दबाव डाला गया कि आतंकवादी घटनाएं पाकिस्तान में होती हैं, उसको आइसोलेट किया जाए। इस पर हमारे देश की प्रेजेंट सरकार बहुत समय से लगी हुई है। मैं किसी सरकार का विरोधी या समर्थक नहीं हूं, लेकिन हम नीतियों का समर्थक या विरोधी अवश्य रहता हूं। ये सब हमारे साथ सरकार ने अपने कदम पर किया, हमने सरकार पर दबाव डाला, सरकार ने वो किया, बहुत अच्छी बात है। पर हमने क्या किया? अपनी राष्ट्रभक्ति को जरा इस TERROSIM के अटैक, इस आतंकवाद के अटैक से हट के सोचिए। क्या हम राष्ट्र प्रेमी हैं जिस समय हम अपने देश के संसाधनों का अपव्यय करते हैं, रिसोर्सेज को वन जला दिया, पानी का दुरुपयोग कर दिया, ये सब जब हम करते हैं तो क्या राष्ट्र का प्रेम इसमें झलकता है या राष्ट्र का द्रोह इसमें झलकता है? हम जब कर नहीं देते, सरकार के खजाने में पैसा नहीं देते, तो क्या हमारे लिए ये वो राष्ट्र प्रेम है या राष्ट्रद्रोह है? इसी प्रकार हम एक सामाजिक भारतीय हैं, अपने समाज के लिए हम अगर कुछ नहीं सोचते तो क्या हम राष्ट्र प्रेम में आते हैं या राष्ट्रद्रोह में आते हैं? मेरे व्यक्तिगत विचार से यदि कोई दुकानदार आपको सामान बेच करके बिल्कुल उचित दाम पर और उसका कर जमा करता है तो वो राष्ट्र प्रेम की श्रेणी में है।
यदि कोई शिक्षक अच्छे से बच्चे को पढ़ाता है, वो राष्ट्र प्रेम की श्रेणी में है। जो सरकारी नौकर अपने दफ्तर में जाके पूरा ठीक उचित ढंग से काम करता है, वो राष्ट्र प्रेम की श्रेणी में है। लेकिन आप अपने दफ्तर में जाइए, वहाँ काम न कीजिए, भारत आके आप कहें पाकिस्तान मुर्दाबाद, इस राष्ट्र प्रेम का क्या करेंगे हम? ऊपर से नीचे तक आप बिजली का अपव्यय करते हैं तो राष्ट्रद्रोह है ये। भले ही आप इसकी कीमत दे सकते हैं, आपके पास धन है, आप कर सकते हैं, लेकिन वो राष्ट्र के कोई संसाधनों का दुरुपयोग है। मैं उसको राष्ट्रद्रोह में मानूँगा। तो राष्ट्र प्रेम और राष्ट्रद्रोह में अपने आप को अपने हर कर्म को जोड़ने की आदत डालिए। राष्ट्रभक्ति वहाँ से शुरू होगी, कोई सेना का सैनिक शहीद नहीं होगा। हर जगह पर जितना भ्रष्टाचार उसमें हर चीज को अपने देखें और वो अधिकारी भी अपने बात को समझें कि आप राष्ट्र प्रेम कर रहे हैं कि राष्ट्र द्रोह कर रहे हैं। आपको उदाहरण से इस बात को और समझाता हूँ। देखिए, एक सामाजिक संस्था के द्वारा एक DADI KI RASOI चलाई गई। यहां मैं आपको पहले एक बात स्पष्ट करना चाहता हूँ, यदि कोई विधायक, यदि कोई सांसद अपनी सांसद निधि से या अपनी विधायक निधि से कोई सड़क बनवाता है, कोई स्कूल की बिल्डिंग में कुछ काम करवाता है, कोई भी काम करता है, ये उसका काम है। आप हर दल वाले उसको कहेंगे मेरे हमारे विधायक ने अच्छा काम किया, बुरा काम किया, ये उनकी ड्यूटी है। जो व्यक्ति अपनी कुर्सी पर बैठकर अपनी ड्यूटी ठीक से अपना रहा है, उसी प्रकार सांसद और विधायक अपनी विधायक निधि का सही उपयोग करते हैं, ये उनकी ड्यूटी है। आपको ध्यान होगा राज्यसभा के दोनों सांसद, एक बार प्रश्न उठा था सचिन तेंदुलकर और रेखा के बारे में कि उन्होंने अपनी सांसद निधि का उपयोग नहीं किया, तो गलत माना गया कि वो राष्ट्रद्रोह है, इन्होंने राष्ट्र का पैसा इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन कम से कम सरकार को पैसा वापस कर दिया। उसके बाद वो लोग आते हैं जो राष्ट्र का पैसा ले लेते हैं, अपनी सांसद निधि का पर्याप्त, पर्याप्त उसका उपयोग नहीं करते, वो राष्ट्रद्रोह है। और जब किसी ने ठीक से किया वो उसका राष्ट्र प्रेम है, अच्छी बात है, करनी भी चाहिए उसको। यहां परेशानी तब है जब वो अपने निकट संबंधियों के ही सेवा करते हैं। अब आपको एक घटना जिससे मैं आहत हूँ आज बताना चाहता हूँ। एक DADI KI RASOI नाम की एक सामाजिक संस्था शुरू की गई श्री अनूप खन्ना जी द्वारा, हम सब उनके साथ थे, आज भी हैं। इसमें आप एक निर्धनों के लिए पांच रुपए का खाना, दस रुपए में कपड़ा और जन औषधि केंद्र जब सरकार का बना सबसे पहले उनके वहाँ खोल दिया गया। तो नोएडा के निर्धन व्यक्ति को पांच रुपए में खाना, दस रुपए में कपड़ा और सस्ती दवाई मिलने का प्रावधान शुरू हो गया। इसकी आप सैकड़ों वीडियो देख सकते हैं यूट्यूब के ऊपर भी, जिसमें इसको बहुत सराहा गया। और मैं, अ, खन्ना जी मेरे अभिन्न मित्र हैं। शुरुआत में सोचा गया था पता नहीं किस प्रकार चलेंगे, खिचड़ी बनाने की व्यवस्था सोची गई थी, लेकिन धीरे धीरे करके लोगों का सहयोग, लोगों का साथ, मैंने सब्जी देने वाले से, चावल देने वाले से सबका साथ मिला, लोगों का सहयोग मिला, लोगों ने भी इस जगह पर अपना पैसा इस्तेमाल किया। मैं हमेशा से इस बात को कहता रहा हूँ कि देश में धन देने वालों की कोई कमी नहीं है, धन देने वालों को ये श्योरिटी मिलनी चाहिए, आश्वासन होना चाहिए मेरा धन सही जगह जा रहा है। और जब आप किसी को भोजन करा रहे हैं उससे बेहतर उस, उस आपके धन का दुरुपयोग है कहाँ। तो लोगों ने बहुत बढ़ चढ़ के साथ दिया और आज भारत में कम से कम 200-250 DADI KI RASOI की तर्ज पर रसोइयाँ शुरू हो गई।
अब इससे उस जहां जहां पर वो खुली हुई है वहां के लोगों को उससे बहुत बेहतरी हो रही है। अब धीरे धीरे करके जब ये आगे बढ़ी, जब जगह इसकी चर्चा शुरू हुई, मैं आपको बताऊं 21 अगस्त को शुरुआत कर दी गई इसकी 2015 को, और मई 2017 में जन औषधि केंद्र शुरू कर दिया गया। और उसके बाद स्थिति इसकी इतनी पहुंची, चर्चा इतनी हम पहुंची कि इसकी चर्चा प्रेसिडेंट हाउस तक पहुंची, राष्ट्रपति भवन तक पहुंची। तो राष्ट्रपति भवन ने सोचा यदि एक सामाजिक संस्था इस काम को कर रही है तो इसको और आगे बढ़ाने का क्या रास्ता सोचा जाए। अब मेरी बात को फिर ध्यान समझिएगा, गरीबों को भोजन देना, सस्ती दवाई देना, ये तो सरकार का काम है। सरकार के काम को समाज कर रहा है। ध्यान दीजिएगा, सरकार का असली काम तो सरकार का ही है ना, गरीबों को सस्ते में दवाई देना, सस्ता भोजन करवाना, लेकिन वो बेचारों को नहीं दे पा रहे, तो इसके लिए एक सामाजिक संस्था उसका काम कर रही है। इसका इतना प्रभाव हुआ कि कुछ सामाजिक संस्थाओं को बुला लिया गया जहां पर राष्ट्रपति भवन में इस पर चर्चा होने के लिए क्या ये मॉडल आगे चल सकता है। उसमें भारत के मित्र भी थे, उदय फाउंडेशन भी थी, रॉबिनहुड आर्मी भी थी, जिनको अमिताभ बच्चन जी ने अपने केबीसी में बुलाया था। तो इस प्रकार की चार संस्थाएं चुनकर बाकी है, बाकी उससे पहले बहुत लोग थे, अक्षय पात्र फाउंडेशन था, बहुत से लोगों को बुलाया गया, लेकिन बाद में छांटने के बाद इन चार लोगों के लिए यह दायित्व दिया गया कि समाज में जो अच्छा काम किया जा रहा है इसको ऐसे रूप में किया जाए कि पूरे भारत के कोने कोने में चला जाए। ये एक राष्ट्रपति भवन की तरफ से आश्वासन दिया गया और इस पर काम पर चलने के लिए इनको आगे दे दिया गया। तो मतलब एक सामाजिक काम जो नोएडा से शुरू हुआ, बाकी संस्थाएं अपनी जगह कर रही थी, रॉबिन रॉबिन आर्मी कर रही थी, उदय फाउंडेशन कर रहा था, भारत के मित्र कर रहा था, लेकिन इनको जोड़ करके एक ऐसा बनाया गया कि प्रशासनिक स्तर पर इसकी मदद की जाए और इस काम को देश के हर कोने में करवाया जाए। ये राष्ट्रपति भवन का नोटिस जारी हुआ, पत्र भी जारी हुआ, सब जगह दिया गया। हमें भी बहुत खुशी हुई कि और जगहों पर इसमें तो हमेशा खन्ना इस बात पे कहेगा, कहा करता था कि इस मॉडल को इतना व्यापक किया जाए कि देश में कोई भूखा ही ना सोए। अच्छी बात हुई, लगा देश में अच्छा काम हो रहा है, समाज सेवा है। अब इसके बाद सुनिए, इसका नाम दिया मिशन पॉसिबल, कितना खाना इतना ये सब दिया जाएगा। अब क्या था, जन औषधि केंद्र हो गया तो एक विचार किया गया कि इसके लिए सबसे अधिक उपयुक्त जन औषधि केंद्र रोटी कपड़ा दवाई किसकी आवश्यकता है, एक गरीब व्यक्ति की, और जो अस्पताल में जा रहा है उसकी और अधिक आवश्यकता है। तो एक सरकार से यहां पर जिला प्रशासन ने मिलकर कहा गया कि हमारे को ये चार ग्रुप थे वो जो मिलाए गए थे, उसके बाद ये कहा गया कि यार इसको अस्पतालों में चलाने के लिए एक व्यवस्था मानी गई। क्यों मानी गई? क्योंकि अस्पताल में दवाइयों से किसी की मदद की जा सकती है, किसी का टेस्ट होना उसकी मदद की जा सकती है। मैं आपको फिर बता रहा हूं कि आज भी धन देने वालों की कमी नहीं है और वो इसको पूरा करेंगे। एक ही शर्त है कि उनको इस बात की ध्यान होना चाहिए कि मेरा धन का दुरुपयोग नहीं होने वाला। अब चाइल्ड हॉस्पिटल के अंदर इसको जगह फरवरी में दी गई। बहुत कह के इनको जगह दी गई और ये कहा गया कि कुछ समय बाद आपको परमानेंट जगह दे दी जाएगी अस्पताल के अंदर, लेकिन फ़िलहाल आप पार्किंग की जगह पर अपनी गाड़ी लगा के खाना खिलाना शुरू कर दिए। अब पार्किंग की जगह पर खाना खिला करके रोज हमारे खन्ना जी जाते थे और 10 से 12 बार भोजन कराते थे। अब मैं आपको, जो लोग समझते हैं ना इसमें धन दान दिया, लोगों ने दिया होगा, मैं उसमें भी आपको बता दूँ, जब भी हम दान देने की बात करते हैं तो क्या कहते हैं, तन मन धन, तन मन धन। तो धन का दान तो सबसे आसान है, मन का उससे मुश्किल है, तन का सबसे मुश्किल है। खन्ना जी हमारे रोज दो घंटे वहाँ पर और दो घंटे DADI KI RASOI की दूसरी जगह, चार घंटे का रोज श्रमदान देते थे। अब क्या हुआ, इतना पॉपुलर हो गया वहाँ पर, गरीबों को सस्ती दवाई के लिए आश्वासन मिल गया, कपड़ा मिलने लगा दस रुपए के अंदर और पाँच रुपए में भोजन। लेकिन कुछ लोगों की आँखों में ये बात खटकने लगी। कल ही प्रशासन ने कह दिया है कि हम आपको यहाँ पर स्थान नहीं दे सकते। मैं अभी तक समझ नहीं पाया हूँ कि प्रशासन की परेशानी क्या थी। क्या वहाँ के कैंटीन और बाहर के काम करने वाले, बाहर जो छोटे मोटे ढाबे लगे हैं, उन्होंने परेशानी उत्पन्न करी है? लेकिन उत्तर जो आधिकारिक रूप से दिया गया, उन्होंने कहा कि पाँच और संस्थाएँ इसको लगाना चाहती हैं, इस प्रकार का सस्ता भोजन करना चाहती हैं, करवाना चाहती हैं। मेरी तो राय है पाँच और को आने दीजिए, क्या तकलीफ है? लगे पाँच पाँच, अगर एक जगह पर देखिए, एक जगह पर एक ढाबा चलता है, अगर दस ढाबे चलते तो हर एक का फायदा ही है उसमें, कोई बात नहीं। तो ये अब वो पाँचों में से कोई नहीं है तो ये कह दिया कि सरकार इस पर कोई निर्णय नहीं बना सकती किसको जगह दीजिए, इसके लिए जगह नहीं दी जा रही है। ये उस संस्थान की बात है जिसने तीन साल से अधिक समय तक अपनी क्रेडिबिलिटी बनाई हुई है, क्रेडिबिलिटी बनी हुई है उस संस्थान को सरकार से, भारत सरकार के राष्ट्रपति भवन का पत्र प्राप्त है, उसके बाद भी उस संस्थान को काम नहीं करने दिया जा रहा। अब आप मुझे बताइए, इसको आप जिन्होंने भी इसको बंद करवाया है उसको आप राष्ट्र प्रेम की संज्ञा में देंगे या राष्ट्रद्रोह की संज्ञा में देंगे? अपनी ड्यूटी पर बैठ करके अपने नियमों का हवाला देने, किसी का भला हो रहा है, आप यहाँ पर तो गरीबों के लिए भोजन बंद कर रहे हैं और मुझे लगता है यही लोग होंगे जो बाहर जाके वंदे मातरम और भारत पाकिस्तान की मुर्दाबाद के नारे लगाएँगे। उस नारे का क्या अर्थ है? अपने देश के गरीबों को आप देख नहीं पा रहे हैं, बाहर वालों को आप देख रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं हम? क्योंकि इसमें निज स्वार्थ बीच में आ गया। हम निज स्वार्थ से बढ़कर किस दिन समाज और राष्ट्र की सेवा कर पाएँगे, ये हमें सोचना बहुत जरूरी है। सिर्फ पाकिस्तान मुर्दाबाद कहने से कुछ नहीं होने वाला। आपके मन में राष्ट्र प्रेम 26 जनवरी और 15 अगस्त और किसी पुलवामा अटैक पर नहीं होना चाहिए। हम शहीदों के साथ खड़े हैं। कैसे पता लगे आप शहीदों के साथ हैं? आपका रोज का काम शहीदों के लिए कितना जरूरी है, कितना उनके लिए काम कर रहे हैं, आप अपने आप को स्वयं आंकिए। ये बात सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए मैंने कही है। धन्यवाद।